Good evening everybody, कैसे हैं आप सभी? Exam में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। जैसा कि आपको पता है कि UPSSSC JE की वैकेंसी आई है, तो उस वैकेंसी का क्या अपडेशन है उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन डिटेल वीडियो में आपको बनाना चाहता हूँ। बहुत से बच्चों के बहुत सारे डाउट हैं इसके, तो उसको आज हम डिस्कस करेंगे। जल्दी आपका SSC JE का NOTIFICATION भी आने वाला है, मुझे लगता है कि मंडे तक आपका NOTIFICATION आ जाएगा, इसलिए आप उसके लिए भी तैयार रहें। ठीक है, सबसे पहले हम UPSSSC की बात करते हैं। UPSSSC ने कल ही शाम को आपको एक बम फेंका है। वो है बम ये कि भाई आपकी जो 2024 का JE का Exam होने वाला है उसके बारे में तो नहीं, नहीं बताया, लेकिन बात कर दिया कि जो विज्ञापन आपने इन्होंने लॉन्च किया है उस विज्ञापन की डेट मैं बता देता हूं आपको कि this date is 7/3/2024 को उन्होंने निकाला है। बोला इन्होंने कि ऑनलाइन जो आवेदन है उसको जमा करने प्रारंभ होने की जो तिथि है वो 7/5 है, मतलब मई में ये स्टार्ट हो जाएंगे, जून में ये आपके सबमिट होंगे और उसके बाद 7 दिन इन्होंने और दिए हैं। इसके अंदर कोई भी अपडेशंस या कोई भी एरर आएगा तो उसको चेंज करने के लिए, उसको अपडेट करने के लिए ये टाइम दिया गया है। फिर हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो बच्चे EWS से हैं उनमें बोला गया है कि जब आप यहाँ पे EWS भरवाएंगे, बनवाएंगे तो वो वित्तीय वर्ष 2023-24 की आय पर आधारित होना चाहिए कि आपकी 23-24 में क्या आई थी उस पर आधारित होना चाहिए और 24-25 में वो मान्य होना चाहिए। हम जब आपका EWS बनवाते हैं तो हम इस बात का ध्यान रखते हैं कि भाई आपने किस ईयर में बनवाया और किस ईयर के लिए वो वैलिड है, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। साथ में यहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे 1/4/2024 से लेके 7/6/2024 के बीच आप इससे पहले, इससे पूर्व, इस डेट से पूर्व आपके पास अपना EWS certificate होना चाहिए। तो जो बच्चे अभी तक नहीं बनवा पाए हैं वो जाके अपनी मार्च में अभी अपना EWS certificate बनवा लें, टाइम है, अभी बन जाएगा, बाद में दिक्कत हो जाएगी। फिर हम बात कर लेते हैं डिफरेंट टाइप की वैकेंसीज की। अलग अलग डिपार्टमेंट में बहुत सारी वैकेंसी निकली है, इतनी वैकेंसी इन्होंने पहले नहीं निकाली है, लेकिन हम इनके ना डिपार्टमेंट में वैकेंसी आई है, that is very good. लेकिन भाई मैं आपको बिल्कुल सच बताऊं, रियलिटी में हम इन पे विश्वास नहीं कर सकते। विश्वास क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इनका जो प्रोसेस है वो बहुत ढीला है, बहुत स्लो प्रोसेस रहता है इनका। ठीक है, जैसे 2019 वाला का जो Exam हुआ था उसका रिजल्ट इन्होंने अब तक नहीं दे पाए हैं। ठीक है, तो उसमें ही आपके पास 4-5 साल हो गए हैं, तो पता नहीं ये पेपर करवाएंगे टाइम से और कब इसका रिजल्ट देंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसकी दे दूंगा, लेकिन मैं आपसे बोलूंगा कि आप अपने SSC के JE के Exam पे फोकस करें। जितना स्मूथ पैटर्न उनका चल रहा है इतना किसी का नहीं चल रहा है, तो आप उस पर पहले अपनी जॉब को पक्का कर लीजिए, फॉर्म भरिए, प्रिपरेशन करिए, आएगा दे देने चले जाना। बस इसी के चक्कर में बैठे रहोगे कि UPSSSC के चक्कर में बैठे रहेंगे तो आपका बहुत सारा टाइम ये खराब कर देगा। फिर भी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ। जैसे इसमें अलग अलग डिपार्टमेंट में सारी वैकेंसी निकली हुई है, जैसे इसमें PWD department है, ग्रामीण अभियंत्रण विभाग है मेरे पास, या फिर आपका जल निगम है, डिफरेंट टाइप के डिपार्टमेंट में बहुत सारी वैकेंसी निकली हुई है।
जैसे आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये 513 वैकेंसी इसमें है, 144 तीन वैकेंसी इसमें है, 323 इसमें है, 109 इसमें है और कुल मिला के एक हज़ार वन ज़ीरो नाइन टू सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसी वाले डिपार्टमेंट में है। लेकिन इन्होंने यहाँ पे स्थायी अस्थायी करके कुछ लिख दिया है। अब इसका क्या है मतलब है वो यही जाने, लेकिन इन्होंने स्थायी अस्थायी फॉर्म में कुछ यहाँ पे लिखा है, इसके बारे में इन्होंने ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अभी नहीं दी है। तो अब देखते हैं क्या देता है। ऐसे ही आपके अलग अलग डिपार्टमेंट में सारी वैकेंसीज को अपडेट किया गया है। दूसरा, जैसे राजकीय विभाग है, उत्तर प्रदेश सेतु निगम है, या फिर आपके पास यूपी प्रोजेक्ट कॉर्पोरेशन है, राजकीय निर्माण विभाग है, इन सब में डिफरेंट टाइप की जो वैकेंसीज हैं वो निकाली गई हैं। बात करते हैं कि इसमें क्या आप जो डिप्लोमा कर रखा है वही वैलिड है। तो इन्होंने बोला है कि भाई यदि आप यूपी में आप यूपी में जेई बनना चाहते हैं, UPSSSC JE में, तो आपके पास डिप्लोमा होना अनिवार्य है। आपने बीटेक कर रखी है ओनली, तो आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे, अभी तक तो यही है। दूसरा, सिर्फ आपके डिप्लोमा करने से कुछ नहीं होगा, आपका जो पैट का Exam होता है, हर साल आपका प्रिलिमिनरी Exam टेस्ट होता है जो आपने एक साल के लिए वैलिड होता है, हर साल होता है, वो आपको चाहिए होता है। जो बच्चे इस Exam को दिए होंगे, उसमें जो बच्चे क्वालिफाई करे होंगे वही इस फॉर्म को भर सकते हैं। आप अदर स्टेट के हैं, आप यूपी के हैं, तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन आपने पैट जरूर दिया हो। यदि आपने पैट नहीं दिया है तो भाई ये आपको समझ लेना कि आप इस Exam में इस फॉर्म को नहीं फिल कर पाएंगे। मेरे हिसाब से यहाँ पे डिग्री भी वैलिड होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने, मुझे लगता है कि यूपी में कभी होता ही नहीं है डिग्री वैलिड, हमेशा ये डिप्लोमा वाले बच्चों के लिए वैकेंसीज को निकाला जाता है। तो अपने ही स्टेट में जो बच्चे बीटेक करे हुए हैं वो इस फॉर्म को नहीं फिल कर पाएंगे। ठीक है, तो यही बोला गया इन्होंने कि आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, आपका पैट का Exam होना चाहिए। यही बात यदि आप कर सकते हैं तभी आप इन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। दूसरा हम बात करते हैं कि प्रोसेस क्या है आपके Exam का। ये बोलता है कि जो बच्चे पैट का Exam दिए हैं, उन पैट के Exam जो दिए हैं उसके जो आपके मार्क्स आए, जो परसेंटाइल आया है, उसके हिसाब से पहले एक कट ऑफ बनेगी। ठीक है, कट ऑफ बनेगी और जितनी आपकी वैकेंसीज हैं उसका पंद्रह गुना, मान लो आपकी 2000 वैकेंसी है तो उसके पंद्रह गुना बच्चे आपके Exam में लिए जाएंगे, जो आपके सिविल का Exam होगा, जिसको हम मुख्य परीक्षा बोलते हैं। तो प्रिलिमिनरी Exam शॉर्टलिस्ट Exam है, जितने बच्चों ने अपना पैट का Exam दिया होगा उनके जो नंबर आए होंगे उसके हिसाब से कट ऑफ बनेगी, जितनी वैकेंसीज है उसका पंद्रह गुना लिया जाएगा और उसके बाद आपका मेंस का Exam होगा जो ऑब्जेक्टिव टाइप का होता है। ठीक है, उस मेंस के Exam में जो बच्चे अच्छा करेंगे, जितनी वैकेंसी उसके हिसाब से वही आपके फाइनल लिस्ट में जाएंगे। इस तरह से पूरा प्रोसेस बनाया गया है। ठीक है, तो पैट होना बहुत जरूरी है, बिना पैट के आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे।
ठीक है गाइस, तो ये थी आपकी पूरी जानकारी। जैसे ये फॉर्म आएगा इसकी पूरी जानकारी कैसे भरना है कैसे नहीं करना है वो मैं आपको दे दूंगा। बस यहाँ पे क्लियरिटी यही है कि इसमें आपके बीटेक वाले बच्चे अलाउड नहीं है, ओनली डिप्लोमा लिखा हुआ है कि डिप्लोमा अनिवार्य है, अभी तक तो यही लिखा हुआ है। अब आगे देखते हैं कि लोग क्या क्या करते हैं इसमें। बहुत सारे बच्चे लड़ रहे हैं पहले से चक्कर में कि डिप्लोमा डिग्री दोनों होने चाहिए, ठीक है, बट मैं इस वाली लड़ाई पे नहीं लड़ना चाहूँगा। मेनली क्या है कि देखो गलत तो है ही, that is a thing कि भाई दोनों होना चाहिए था। जब आप दोनों लगते हैं, हम तो ये चाहते हैं कि आप अपने एई वाले Exam में सब जगह डिग्री डिप्लोमा दोनों को ले लिया करो। यदि आप उनको मौका ही नहीं देंगे तो फिर वो कैसे Exam क्रैक कर पाएंगे। तो वैसे हर जगह डिग्री डिप्लोमा होता है, आप किसी अदर स्टेट में भरेंगे तो उनमें डिप्लोमा की वैकेंसी अलग निकलती है, डिग्री की अलग निकलती है। जैसे आपका राजस्थान में होता है, हर डिपार्ट हर डिपार्टमेंट में हर स्टेट में ऐसा होता है, सिर्फ यूपी ऐसा है जिसके अंदर डिप्लोमा ही लिए जाते हैं, ठीक है। तो उसमें आप देख सकते हैं बहुत सारे बच्चे कुछ कर रहे हैं, बोल रहे हैं, बट मैं अब इसमें कुछ नहीं बोल सकता। जो उन्होंने करा है सोच समझ के ही करा होगा। बहुत सारे लड़कों ने लड़कों ने लड़ाई गैस वो लड़ रहा था इस चक्कर में कि डिग्री वाले चाहिए थे, पर कुछ हो नहीं पाया और डिप्लोमा वाले बच्चों के लिए वैकेंसीज आई हैं। तो आप इसके फॉर्म को फिलअप करेंगे, बट मैं चाहूँगा कि आप अपने एसएससी के Exam पे ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि मुझे लगता है कि इसका Exam जल्दी हो पाएगा अभी, ठीक है। तो आप अपने एसएससी का जो Exam होने वाला है मई जून मई जून में, उस पर आप ज़्यादा फोकस करिए, तभी आपकी चीज़ें बेटर तरीके से हो पाएंगी। दूसरा क्वेश्चन प्रैक्टिस बैच चल रहा है, SAARTHI BATCH 2.0। 2.1 के आपके पास जो आपका 1.1 था SAARTHI BATCH, उसके बहुत अच्छे रिस्पॉन्स के बाद आपका ये 2.0 बनाया गया है। इसमें आपका बीएम चल रहा है, जिसमें मैंने आपको अभी सीमेंट कंप्लीट कर दिया है, जाके आप देख सकते हैं। 1499 विद टेस्ट मिल रही है, इसमें आपको 21 टेस्ट भी मिलेंगे। और आपका जो पैटर्न है, जो आपके Exam में अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आते हैं वो आप करवाए जाएंगे, साथ में 360 डिग्री सॉल्यूशन कराए जाते हैं, हर एक टॉपिक को अच्छे से डिस्कस किया जाता है, वो आप जाके इसको देख सकते हैं। दूसरा ये आपका पूरा स्केड्यूल है, जैसे जैसे काम किया जाएगा। 7 मार्च को ये बैच स्टार्ट हो चुका है और 27 अप्रैल को इसमें लास्ट सब्जेक्ट चलेगा जो आपके पास इरिगेशन एंड हाइड्रोलॉजी होगा। मतलब कुल मिला के 2 महीने में ये पूरा सिलेबस कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो question practice is a need, आपको पता है बिना क्वेश्चन प्रैक्टिस से कुछ नहीं हो सकता, तो आप इसको जाके देख सकते हैं जो अपने आप प्रिपरेशन नहीं कर सकते, ठीक है। तो मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। कोई और इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए UPSSSC के थ्रू तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं, मैं उस पर यदि वो बहुत जरूरी होगी तो मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।